संता बर्फ़ का टुकड़ा उठाकर उसे गौर से देख रहा था। बंता बोला, क्या देख रहे हो भाई? संता बोला, देख रहा हूँ कि ये लीक कहाँ से हो रहा है। एक औरत कोक पी रही थी, उसमें एक मच्छर गिर गया। औरत ने उसे निकाला तो मच्छर बोला, माँ। औरत बोली, तूने मुझे माँ क्यों कहा? मच्छर बोला, मैं तेरी कोख से निकला हूँ माँ। एक काली लड़की को भगवान ने पंख दिए तो वह खुशी से बोली, वाह भगवान, क्या अब मैं परी बन गई हूँ? भगवान बोले, नहीं रे पगली, अब तो तू चमगादड़ बन गई है। लड़का बोला, पूरा अंदर गया? लड़की बोली, आउच हाँ। लड़का बोला, ज़्यादा टाइट तो नहीं लग रहा ना? लड़की बोली हाँ थोड़ा थोड़ा। लड़का बोला, ओए छोटू, मैडम को आठ नंबर वाली सैंडल दिखा। एक लड़की फांसी लगाकर सुसाइड कर रही थी। संता ने खिड़की से देखा और बोला, सिर्फ़ लटकने से हाइट नहीं बढ़ेगी, मम्मी को बोलो कॉम्प्लेन पिलाए। संता बोला, यार कल मेरी शादी है और लड़की वालों ने कम लोगों को बुलाए हैं। बंता बोला तो इसमें प्रॉब्लम क्या है यार? संता बोला, पता नहीं पापा मुझे लेकर जाएँगे या नहीं। पप्पू एक दर्जी के पास गया और बोला, पैंट की सिलाई कितनी है? दर्जी बोला, दो सौ रुपये। पप्पू बोला, और चड्डी की? दर्जी बोला, पैंतीस रुपये। पप्पू कुछ देर सोचकर बोला तो फिर चड्डी ही सिल दो, बस लंबाई पैरों तक रख देना। पति और पत्नी की लड़ाई हो गई। आधा दिन चुपचाप गुजारने के बाद पत्नी पति के पास आई और बोली, इस तरह झगड़ते अच्छे नहीं लगते। एक काम करते हैं, थोड़ा आप समझौता करो, थोड़ा मैं करती हूँ। पति बोले, ठीक है, क्या करना है बोलो। पत्नी बोली, आप मुझसे माफ़ी मांग लो और मैं आपको माफ़ कर देती हूँ।